हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rojgar Malik चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए Gandhi एवं उनके प्रारंभिक आंदोलन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों, इसके दो पार्ट हम पहले ही करा चुके हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट तीन क्वेश्चन नंबर इकसठ से। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, उन्नीस सौ सत्रह अट्ठारह में अहमदाबाद में Gandhi जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में किसने हिस्सा लिया था? कृषक वर्ग, मध्यम वर्ग, जनता या मजदूर? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, मजदूर। चंपारण की सफलता के बाद Mahatma Gandhi का अगला प्रयोग वर्ष 1918 अहमदाबाद की एक कॉटन टेक्सटाइल मिल में मिल मालिकों और मजदूरों के बीच मजदूरी बढ़ाने को लेकर चल रहे विवाद में हस्तक्षेप करना था। यह विवाद प्लेग बोनस को लेकर था। प्लेग का प्रकोप खत्म होने के बाद मिल मालिक इस बोनस को समाप्त करना चाहते थे, जबकि मजदूर इसे बरकरार रखने की मांग कर रहे थे। उत्पादन लागत, मुनाफा और मजदूरों के जीवन निर्वहन खर्च का गहराई से अध्ययन करने के बाद Mahatma Gandhi ने घोषणा की, मजदूरों को 35% बोनस मिलना चाहिए। मिल मालिकों द्वारा Gandhi जी के अनशन पर बैठने के बाद गठित ट्रिब्यूनल ने इनकी बात मान ली। तो दोस्तों इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 62। निम्नलिखित में से Mahatma Gandhi का कौन सा संघर्ष औद्योगिक श्रमिकों के संबंध में था? चंपारण सत्याग्रह, अहमदाबाद संघर्ष, खेड़ा संघर्ष या उपरोक्त में से कोई नहीं? आपका सही उत्तर हो जाएगा अहमदाबाद संघर्ष। अहमदाबाद संघर्ष मिल मालिक और मजदूरों के बीच में था, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरसठ। निम्नलिखित में से किसके लिए अहमदाबाद सत्याग्रह आरंभ किया गया था? किसानों के लिए, सूती मिल कामगारों के लिए, आभूषण कारीगरों के लिए या प्रेस की स्वतंत्रता के लिए? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, आभूषण कारीगरों के लिए। अहमदाबाद सत्याग्रह जो है वो आभूषण कारीगरों के लिए प्रारंभ किया गया था, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौसठ। Gandhi जी के ट्रस्टीशिप के सिद्धांत के प्रतिपाद के संबंध में निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही है? दक्षिण अफ्रीका 1903, लंदन 1904, दिल्ली 1905, अहमदाबाद 1906। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, दक्षिण अफ्रीका 1903। Gandhi जी ने वर्ष 1903 में जोहान्सबर्ग में अपनी लॉ फर्म स्थापित की थी, जहां वे वर्ष 1910 तक रहे। Gandhi जी ने अपनी लॉ फर्म में ट्रस्टीशिप के सिद्धांतों को लागू किया था, इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंसठ। गांधीवादी अर्थव्यवस्था के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? वे अहिंसा पर आधारित अर्थव्यवस्था पर बल देते थे, सही हो जाएगा। केंद्रीकरण शोषण और असमानता को जन्म देता है, अतएव अहिंसा सामाजिक संरचना केंद्रीकरण विरोधी है, सही हो जाएगा। वे भारत मशीनीकरण के पक्ष में नहीं थे, ये भी सही हो जाएगा। वे यूएसए के मशीनीकरण के पक्षधर नहीं थे, ये गलत हो जाएगा, यूएसए से उनका कोई संबंध नहीं था। चलिए, Gandhi जी का विचार था कि प्रत्येक देश की अर्थव्यवस्था वहाँ की जलवायु, भूमि, तथा वहाँ के निवासियों के स्वभाव को ध्यान में रखते हुए निश्चित की जानी चाहिए और इन बातों के आधार पर जहाँ तक अमेरिका का संबंध है, उन्होंने वहाँ के मशीनीकरण का विरोध नहीं किया था। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छियासठ। एम के गांधी के अनुसार अस्पर्शियों का सामाजिक आर्थिक सुधार संपन्न किया जा सकता है। उनके मंदिर प्रवेश द्वारा उनको सहायता प्रदान करके, उनके सामाजिक आर्थिक विकास हेतु कोष अलग करके या उनके लिए कुटीर उद्योग स्थापित करके। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उनके लिए कुटीर उद्योग स्थापित करके। गांधी जी ने कुटीर उद्योग जैसे गुड़ बनाना, घास कूटना, तेल पेरना, कागज बनाना, चमड़े का काम आदि पर जोर दिया। इससे गांधी जी का मानना था कि गरीबों और शोषित का आर्थिक और सामाजिक सुधार करने में मदद मिलेगी। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सड़सठ। गांधीयन इनोवेशन या गांधी जी का नवाचार का क्या तात्पर्य है? अधिक उत्पादन से, घरेलू अर्थव्यवस्था में अधिक उत्पादन से, उपभोग के लिए उत्पादन से या कम निवेश से अधिक उत्पादन अधिक लोगों के लिए। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, कम निवेश से अधिक उत्पादन अधिक लोगों के लिए। गांधीयन इनोवेशन गांधी जी का नवाचार का तात्पर्य है कम निवेश से अधिक उत्पादन अधिक लोगों के लिए। यह शब्दावली सर्वप्रथम प्रोफेसर प्रहलाद एवं आर ए माशेलकर द्वारा प्रयोग किया गया था। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़सठ। कौन सी घटना सबसे पहले हुई थी? खेड़ा सत्याग्रह, सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन या चंपारण सत्याग्रह? खेड़ा आंदोलन दोस्तों 1918 में हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है 1930 में हुआ था। असहयोग आंदोलन 1920 में हुआ था और चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ था। तो इसमें सबसे पहले जो हुआ था वो चंपारण सत्याग्रह हुआ था। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए इसको देख लेते हैं। चंपारण सत्याग्रह सर्वप्रथम घटना है। 19वीं सदी के आरंभ में गोरे बागान मालिकों ने चंपारण के किसानों के एक अनुबंध के आधार पर यह विनिश्चित कर लिया था कि उन्हें अपने जमीन के तीन बटा बीस भूभाग में नील की खेती करना अनिवार्य है, जिसे तीन कटिया पद्धति के नाम से जाना जाता था। राजकुमार शुक्ला के आग्रह पर वर्ष 1917 में गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत की थी। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर। किसने यूरोपियन नील बागान मालिकों द्वारा किसानों के शोषण की तरफ गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया था? बाबा रामचंद्र, राजकुमार शुक्ला, स्वामी सहजानंद सरस्वती, श्री कृष्ण सिन्हा, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, राजकुमार शुक्ला। राजकुमार शुक्ला ने दोस्तों गांधी जी से चंपारण सत्याग्रह के लिए आग्रह किया था। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तर। चंपारण में इंडिगो के किसानों की दशा की ओर गांधी जी का ध्यान किसने आकर्षित किया था? तो सेम क्वेश्चन रिपीट है, आपका उत्तर हो जाएगा राजकुमार शुक्ला डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर।
चंपारण में तीन कटिया प्रथा का क्या तात्पर्य है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीन बटा बीस भूभाग पर नील की खेती करना। रिपीट क्वेश्चन है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, गांधी जी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में कहाँ प्रारंभ किया था? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा चंपारण। देख लेंगे दोस्तों, रिपीट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, गांधी जी का चंपारण आंदोलन था हरिजनों के अधिकारों की सुरक्षा हेतु, सवर्ण या अवज्ञा आंदोलन हेतु, हिंदू समाज की एकता बनाए रखने हेतु या नील कर्मियों की समस्याओं का समाधान हेतु। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, नील कर्मियों की समस्याओं का समाधान हेतु। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा था? तो तीन कटिया से जुड़ा है दोस्तों, जिसका मतलब होता है तीन बटा बीस भाग। चंपारण जनपद में तीन कटिया प्रथा से क्या तात्पर्य था? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, किसानों द्वारा तीन बटा बीस भूभाग पर नील की खेती करना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, तीन कटिया कानून किस स्थान पर किसकी खेती से संबंधित था? गोरखपुर में अफीम, बेगूसराय में धान, चंपारण में नील या बर्दवान में धान। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, चंपारण में नील की खेती से संबंधित था। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने महात्मा गांधी को चंपारण आने तथा कृषकों की समस्या को जांच करने के लिए राजी किया था। तो गलत हो जाएगा दोस्तों, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने नहीं बल्कि राजकुमार शुक्ला ने किया था। चलिए, चंपारण जांच में आचार्य जे बी कृपलानी महात्मा गांधी के सहयोगियों में से एक थे। तो ये आपका सही हो जाएगा, इनके सहयोगियों में से एक थे। तो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दो। महात्मा गांधी को चंपारण आने तथा कृषकों की समस्याओं की जांच करने के लिए पंडित राजकुमार शुक्ला ने राजी किया था तथा चंपारण समस्या की जांच में गांधी जी के सहयोगियों में आचार्य जे बी कृपलानी के साथ doctor Rajendra Prasad, Mahadev Desai, C F Andrews, doctor Anugrah Narayan Sinha, Rajkishore Prasad, H F Pollock इत्यादि शामिल थे। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, चंपारण संघर्ष में निम्नलिखित में से किन्होंने महात्मा गांधी का साथ दिया था? वल्लभ भाई पटेल और विनोबा भावे, जवाहरलाल नेहरू और राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिन्हा, महादेव देसाई और मणिबेन पटेल। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह सिन्हा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह के संबंधित हैं? तो राजकुमार शुक्ला ने दोस्तों इन्हें प्रेरित किया था, यह इससे संबंधित हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अस्सी, चंपारण आंदोलन मुख्यतः किसके विरोध में था? भू राजस्व, नकदी फसल, ब्रिटिश सरकार की कृषि की नीति, भू अनुदान या उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, नकदी की फसल। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यासी, भारत में नियोजित विकास का विरोध किसने किया था? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी या राजीव गांधी। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, महात्मा गांधी।
भारत में नियोजित विकास का विरोध महात्मा गांधी ने किया था। गांधी जी वस्तुतः औद्योगिकरण और मशीनीकरण के विरोध में थे। उन्होंने कुटीर और ग्रामीण उद्योगों का समर्थन करने के साथ ग्राम को अर्थव्यवस्था की आधारभूत इकाई माना। उन्होंने मशीन के प्रयोग के स्थान पर श्रमपरक उद्यमों को अधिक महत्व दिया ताकि अधिकाधिक लोगों को रोजगार मिल सके। उनकी ग्राम स्वराज की अवधारणा के तहत ग्राम ऐसी आर्थिक इकाई था जहां के निवासियों की सभी आवश्यकताएं वहीं के उत्पादकों से पूरी हो सकें। तो इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 82। चंपारण आंदोलन से कौन संबंधित नहीं थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा, जे बी कृपलानी या जयप्रकाश नारायण? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी जयप्रकाश नारायण। देख लेंगे दोस्तों कौन कौन इससे संबंधित है, सब दिए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 83। चंपारण कृषि जांच समिति का सदस्य निम्नलिखित में से कौन नहीं था? F G Sly, D J Reid, Anugrah Narayan या महात्मा गांधी? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी अनुग्रह नारायण। चंपारण कृषि जांच समिति के अध्यक्ष एफ जी सलाई थे और इसके सदस्य थे D J Reid, Mahatma Gandhi, L C Adami, Raja Hariprasad Narayan Singh और जी रैना, जबकि एम ई एल टेन्नर सचिव थे। तो इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 84। सत्याग्रह आरंभ किया था चौरी चौरा में, डांडी में, चंपारण में या बारदोली में? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चंपारण में। तो बिहार के चंपारण में जो है सत्याग्रह आरंभ हुआ था। चलिए दोस्तों इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 85। निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ महात्मा गांधी ने भारत में सर्वप्रथम सत्याग्रह आरंभ किया? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चंपारण। बिहार के कौन से स्थान पर गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह आरंभ किया था? तो सेम क्वेश्चन हो जाएगा, आपका उत्तर हो जाएगा option A Champaran. Question number 88, निम्नलिखित में से किसने नील की खेती के संबंध में चंपारण में महात्मा गांधी को आमंत्रित किया था? तो आमंत्रित दोस्तों रिपीट क्वेश्चन है, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी राजकुमार शुक्ला। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर 89, निम्नलिखित कथनों में से कौन चंपारण सत्याग्रह के संबंध में सही नहीं है या कौन सा गलत है? यह किसानों से जुड़ा था तो सही हो जाएगा दोस्तों। इसे तिनकठिया प्रथा के विरुद्ध संचालित किया गया था, ये भी सही हो जाएगा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तथा जे बी कृपलानी ने इसमें एम के गांधी का सहयोग किया था, तो सहयोग किया था तो यह सही हो जाएगा। यह प्रथम आंदोलन था जिसे एम के गांधी ने संपूर्ण भारत स्तर पर आरंभ किया था, तो ये गलत हो जाएगा। यह संपूर्ण भारत पर नहीं बल्कि चंपारण में लागू किया गया था, इसको याद। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 90। चंपारण नील आंदोलन के राष्ट्रीय नेता कौन थे? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए महात्मा गांधी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 91। महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह का किसने विरोध किया था?
रविंद्रनाथ टैगोर, एन जी रंगा, राजकुमार शुक्ला या राजेंद्र प्रसाद। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option B, N G Ranga. N G Ranga ने Mahatma Gandhi के चंपारण सत्याग्रह का विरोध किया था, जबकि रविंद्रनाथ टैगोर ने चंपारण सत्याग्रह के दौरान ही इन्हें महात्मा की उपाधि दी थी। इसे याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 92, खेड़ा के किसानों के पक्ष में Mahatma Gandhi के सत्याग्रह संगठित करने का क्या कारण था? अकाल पड़ने के बावजूद प्रशासन ने भू राजस्व की उगाही स्थगित नहीं की थी। सही हो जाएगा दोस्तों, भू राजस्व जो है बंद नहीं किया था। प्रशासन का यह प्रस्ताव था कि गुजरात में स्थायी बंदोबस्त लागू कर दिया जाए। तो दोस्तों स्थायी बंदोबस्त से इसका कोई संबंध नहीं है। तो दोस्तों आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल एक। वर्ष 1918 में गुजरात के खेड़ा में किसानों के फसल नष्ट हो जाने के बाद भी सरकार ने लगान में छूट नहीं दी थी और भू राजस्व उगाही स्थगित नहीं की थी। इसी मुद्दे पर Mahatma Gandhi ने खेड़ा के किसानों के पक्ष में सत्याग्रह संगठित किया था। खेड़ा आंदोलन प्लेग फैलने और अकाल पड़ने के कारण किसानों ने लगान अदा करने में असमर्थ होने और राज्य के प्रति उनमें असंतोष होने के परिणाम स्वरूप हुआ था। तो दोस्तों इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो, आगे भी इसी तरह की वीडियो प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।